Hello everyone, welcome back to your favorite channel Magnet Reans. So my dear class 9 students, आपकी वो computer application, book code 165 को continue करते हुए. आज इस वीडियो में हम शुरू करने वाले हैं, the brand new chapter, that is chapter 6. Yes students, chapter 6, जिसका नाम cyber safety है, जो की आपकी unit 2 में रखा गया है, unit 2 का नाम भी cyber safety ही है. Yes students, unit 1 भी हम पूरा complete कर चुके हैं, जिसमें हमने chapter 1, 2, 5 पूरे complete कर लिया है. और आज की इस वीडियो से हम unit 2, that is cyber safety की शुरुबात करने वाले हैं. अब cyber safety होता क्या है, ठीक है, किस लिए use किया जाता है, overall इस chapter में क्या-क्या important points है, यह आज की इस वीडियो में हम cover करेंगे, so start से लेकर end तक आपको पूरी वीडियो को देखना है, जिसमें हम देखने वाले हैं, what is cyber safety. So this is Professor Abarkha Gupta, your computer educator for class 9th and magnet brains पे आपको ना सिफ K-12 बलकि CBSE, English, Medium, CUET, NTSC and other competitive exam के preparation कराई जाती है, 100% free of cost with high quality education. So इस अची बात से शुरुबात कर लेते हैं आज की इस वीडियो की, अब cyber safety world को यदि समझना है, So हम इसे normally समझते हैं, जैसे आप normal जो अपनी life spend कर रहे हो, मतलब आप घर में रहते हो, parents से contact करते हो, घर में किस तरीके से behave करते हो, कैसे manner में रहते हो, school जाते हो, properly discipline में ready ready होके, school uniform पहन के सही तरीके से, school में discipline में रहते हो, time पे पहुँचते हो, सब काम time पे करते हो, teacher से अच्छे से बात करते हो, principal से अच्छे से बात करते हो, ठीक है, अपने friends के साथ में मस्ती मजा करते हो, वगरा वगरा, तो आप अपनी normal life जो भी है, है ना, जिसे हम offline दुनिया जिसे कह रहे हैं, उसमें आप किस तरीके से behave करते हो, कैसे अपने आपको protect करते हो, ठीक है, कोई भी चीज़ आपको harm नहीं करनी चाहिए, उसके लिए आप अपने आपको किस तरीके से secure और safe रखते हो, बिलकुल वैसे ही, हम internet पर भी जब काम कर रहे हो, चाहे फिर आप कोई social media access कर रहे हो, या फिर आप internet पर online shopping कर रहे हो, या internet पर कोई game केल रहे हो, या फिर entertainment का use कर रहे हो, मतलब आप कोई music या movie देख रहे हो, आप कोई भी काम internet पर कर रहे हो, तो उस time पर भी आपको अपनी safety को ध्यान रखना होता है, So basically, इस chapter में cyber safety का यही मतलब है, कि जब भी कोई individual या group of individuals internet का use करते हैं, तो वो internet में किस तरीके से behave करते हैं, किस तरीके से अपने आपकी खुद की safety को ध्यान में रखते हैं, उसके लिए क्या measures हो सकते हैं, क्या-क्या threats हो सकते हैं, जो उनकी safety को harm कर सकते हैं, So overall इस chapter में हमें यही सारी चीज़ें पढ़ना हैं, Right, So today's edge cannot be even thought of without internet, even in dreams, मतलब आजकल जिस दुनिया में हम जी रहे हैं, उसे हम internet की दुनिया कहते हैं, Right, यदि हम उसे बोले तो online world में हम जी रहे हैं, ऐसा एक दिन नहीं जाता है कि आप उस दिन में internet का, mobile का, computer का, laptop का, PC का use नहीं करते हों Right, mobile का तो हर को use करता है, बिना mobile के, उसमें बिना internet के हम जी नहीं सकते हैं, फिर चाहे आप किसी से chat करते हों, किसी से call पर बात करते हों, like वो video calling या video conferencing call हो सकता है, ठीक है, या फिर आप कुछ game play कर रहे होते हों, है ना या आप social media को access कर रहे होते हो, movie देख रहे होते हो, song स वैसे ही internet पर भी behave करना होता है, तो जैसे internet के इतने सारी users है ना, जिससे हमने हमारी life को बहुत जादा easy बना के रखा है, बहुत जादा convenient बना दिया है, क्या किया है, internet ने आपकी life को बहुत जादा easy और बहुत जादा convenient बना दिया है, है ना, आपको कहीं बाहर travel करके नहीं ज जाना है आप 24 x 7 hours अपने mobile phone में, laptop, PC में, online shopping चैसे websites को access कर सकते हो और वहीं पे आप digitally हर चीज को कर सकते हो, जो भी आपको purchase करना है, discount देख सकते हो, offer देख सकते हो, ठीक है, आपको electricity, bill या फिर आपको किसी भी काम के लिए बाहर नहीं जाना है, आपके पास websites available है अलग-अलग, इंटरनेट में जिनका आप यूज करो और घर बैठे अपने काम को आसानी से कर लो, तो यह चीज मेरी समझ में आ रही है, कि इंटरनेट ने जितना आपकी life को easy बनाया है, वही उसके कुछ safety measures भी होते हैं, कुछ यहाँ पे risk भी होती है, जो आपकी safety को, आपकी security को harm कर सकती है, so although internet has made many things easier, but at the same time, it has posed many security risks to if not used in a proper way, तो इसके लिए हमें क्या करना है, इसके लिए हमें internet को इक proper way में use करना होता है, यदि आप internet को proper way में use नहीं करते हो, तो यहाँ पे जो आपकी safety है, जो आपकी security है, वो हट सकती है, मतलब वो less हो सकती है, ठीक है, तो security risk भी हम कह सकते ह है, क्योंकि internet पर इतने सारे threat होते हैं, इतने सारे malicious softwares होते हैं, viruses होते हैं, जो आपको harm कर सकते हैं, ठीक है, so thus it is important to know about possible threats, तो आप वो threats क्या होते हैं, वो आपको पता होने चाहिए, तभी तो आप अपनी safety को measure कर पाऊने, right, क्या challenges आप face करते हो, क्या risk face करते हो, while you work on internet, sure personal safety and information safety, जिससे आप अपनी personal safety को भी और साथ ही अपनी information को भी secure रख सकते हो, क्योंकि हम हमारी social media websites का use करते हैं, वहापे अपनी profile बनाते हैं, बड़ी आतरीकी से अपनी सारी information को वहापे upload कर देते हैं, right, तो आपकी information किस हद तक secure है, कहीं कोई ऐसा hacker या कहीं कोई ऐसा person तो नहीं है, जो आपकी information को hack कर रहा है, steal कर रहा है, उसका misuse कर रहा है, ठीके कहीं कोई ऐसा person तो नहीं है, जो आपकी information को hack करने के साथ, साथ, है ना, आपकी जो personal safety है, उससे harm कर रहा है, क्योंकि आजकल ऐसे बहुत सारी चीज़े सुनने में आती है, कि online एक OTP share किया गया, जब आप internet को use करते हों, तो वहाँ पर बने रहते हैं, तो internet को हमें बहुत ध्यान से use करना होता है, ठीके अब इस chapter में detail में हम इसी चीज़े को cover करने वाले हैं, कि क्या challenges है, क्या threats है, क्या risk है, और इन risk से, threats से, challenges से, आप कैसे overcome कर सकते हो, इन से आप बाहर कैसे निकल सकते ह क्या safety measures आपको लेने होते हैं, detail में इस chapter में हम इन सारी चीज़ों को cover करने वाले हैं, so बहुत interesting ये chapter होने वाला है, आपको वो सारी चीज़े इसमें पता चलेगी, वो सारे तरीके आपको पता चलेगे कि internet पे काम करने से पहले हमें किन चीज़ों का ध्यान रखना होता है, क safety measures to avoid them, in risk को, in challenges को avoid करने के लिए, इन से बचने के लिए आपको क्या safety measures लेने होते हैं, आगई बात समझ में, so इतना अभी तक हमें clear हो गया कि इस chapter में हमें क्या पढ़ना है, actual में इस chapter का motive क्या है, okay, so cyber safety chapter आपकी book में क्यों लिया गया है, previous unit में हमने network क्या होता है, internet क्या हो होते हैं, उनको कैसे use किया जाता है, किन किन devices को consist करते हैं, तो basic हमने complete कर लिया, अब यहाँ पे जब बात internet के आती है, तो लोग वहाँ पे जितना उसको use करते हैं, उतने ही उसके threat और उतने ही हम बोल सकते हैं, कि causes होते हैं, जो कि आपको, आपकी safety को harm कर सकते हैं, है ना, त to the safe and responsible use of internet, कि आप safe और सही तरीके से internet को use कर सको, basically cyber safety यही बताता है, cyber यही बताता है, और internet को आप कितने safely तरीके से use कर पा रहे हो, है ना, basically यही cyber safety बोलता है, so as to ensure safety and security of personal information and not posing threat and anyone else information, ठीक है, कि आप जो भी अपनी personal information share करते हो internet पे, क्योंकि एक बार यही को information share हो गई, फिर वो delete नहीं होती, भले ही आप अपने end से उसे delete कर देते हो, लेकिन वो internet पे हमेशा के लिए बनी रहती है, server side पे वो हमेशा के लिए store रहती है, यह चीज़ आप धिहान रखना, तो internet पे जब भी आप कुछ post करते हो, कुछ image, audio, video, जो भी चीज़ आप upload करते ह है, ठीक है, ताकि उससे आपकी safety और security हाम ना हूँ, ठीक है, तो कौन-कौन से threats हैं, कौन-कौन से challenges हैं, जिनसे आप बच सकते हैं, उसके लिए आपको क्या safety security measure लेना है, वो जिस कौन बताता है, cyber safety बताती है, ठीक है, तो internet पे safe रहने के लिए हम just term का use करते हैं, उसका नाम ह cyber safety, अब इसमें किसे इसको आप involve कर रहे हो, इस chapter में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं cyber safety से related, so it involves gaining knowledge about possible threats, कि कौन-कौन से possible threats होते हैं, ठीक है, उनका knowledge हम लेंगे, उनके बारे में हम discuss करेंगे, to personal safety, जिससे आप अपनी personal information को safe रख सकते हो, and security risk for the information along with measures to prevent and counter them, कि जो भी basically risk आपक करती है, जैसे आपको ऐसा लग रहे है कि इस link पर मुझे क्लिक करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, कहिए link से मेरे computer में या mobile phone में virus तो नहीं आ जाएंगे, तो इस risk को कम करने के लिए आपको क्या पता होना चाहिए, किस इसका knowledge होना चाहिए, है ना इस risk को overcome कैसे किया जा स सकता है, बहुत सी बार आपने सुना होगा न, ऐसा भी कहा जाता है, आज कल टीवी पर भी, या इंटरनेट पर भी बहुत से ऐसा advertisement आते हैं, कहते हैं वो आपको कि unknown link पर click नहीं करना है, password अच्छे से आपको रखना है, को easily hack ना करना है, OTP किसी के साथ share नहीं करना है, तो य cyber safety होता क्या है, यदि इसके definition आएगी, तो अब आप exam में definition लिखकर तो बहुत अच्छे से आ जाओगे, है ना, और इसमें किन चीजों को include किया जा रहा है, और इस chapter का overall motive क्या है, so next video में आपको मेरे साथ बने रहना है, क्योंकि हम इसमें ये सारी चीजों को detail में पढ़ने आज तो हमने basically इस वीडियो में इस chapter का overview समझा है, और साथ ही जाना है कि cyber safety होता क्या है, right, so यदि वीडियो अच्छे लगी तो इसे like कर सकते हो, share कर सकते हो, subscribe भी कर सकते हो, channel को यदि अभी तक नहीं किया है, तो, magnet brains आपको provide करता है, ना सिफ K12, बलकि CBC in English medium, spoken English, CVT, NTSC, UP MPBR board, और अब तो MP board की preparation भी करवा रहा है, 100% free of cost with high quality education, right, यदि आप video lectures को access करना चाहते हो, so अभी तक मैंने chapter 1 to 5 पूरे complete कर दी है, जो student पहली बार video देख रहे है, तो आप सारे video lectures को access कर सकते हो, YouTube playlist के तूरू, उसके link आपको description में मिल जाना है, या फिर magnet brains.com website कर सकते हो, या आप mobile app को भी download कर सकते हो, play store से, right, सबी जगह से सारे video lectures को कितनी भी बार देख सकते हो, इसके लिए आपको कोई payment करने की जरूरत नहीं है, ebooks या e-notes को access करना चाहते हो, तो उसके link भी आपको description में मिल जाएगी, वहाँ से आप उसे easily access कर सकते हो, यदि आप हमारे social media platform को access कर करना चाहते हो, for latest news और updated news के लिए, तो आप follow कर सकते हो, facebook, instagram, twitter, जैसे pages को भी, ताकि आप अपनी exam में बहुत अच्छे marks को score कर सको, साथ ही साथ, अपने life में कुछ बहुत अच्छा चीव कर सको, मिलेंगे next video में, till then, stay or stay happy, thank you so much.